कल ग्यारह तारीख को सुबह दस बज के तिरपन मिनट पे मैं मेरे मकराना निवास पे था, जब एक राजेंद्र चौधरी राजू, जो कि कुडोली का रहने वाला है, उसके मोबाइल से मेरे मोबाइल में फ़ोन आया। उसका नंबर मेरे से मेरे पास पहले से सेव था। सेव इसलिए था, वो ज्योति मिर्धा जो पूर्व सांसद हमारे नागौर की थी, उसका मुख्य कार्यकर्ता है था वो, अभी पता नहीं है नहीं है, और उस हिसाब से उसका नंबर मेरे पास सेव था। और मैंने उसका फ़ोन उठाया तो मैंने कहा बोलिए, वो मेरे से बोले कि आप zakir हुसैन मकराना एम एल ए बोल रहे हो? मैं कहा हाँ बोल रहा हूँ। तो आप इसकी क्या हिम्मत हुई, रिछपाल मिर्धा के खिलाफ आपने पोस्ट बना दी। तो मैंने कहा क्या बनाई मैंने पोस्ट? तो उसने मेरे साथ में गाली गलौज और जान से मारने की धमकी दी और बोले तू नागौर या कहीं हाईवे पे मिलेगा तो मैं तुम्हारे टांगे आंगे तोड़ देंगे हम लोग। मैंने कहा तेरे समझ जैसे आना, मैं मैं इन धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ। और मैंने ये शिकायत मकराना थाने में दर्ज करवा दी और एस पी साहब से बात की है और जयपुर डी जी साहब को मेल कर दिया, आई जी साहब को मेल कर दिया, डी एस पी साहब को भी मेल कर दिया। और अभी मैंने सी आई साहब से बात भी की है कि इस तरह से ये लोगों के हौसले थे बुलंद है, आपने कार्रवाई की नहीं की। तो मकराना एस एच ओ बोले मैं खुद कल डीडवाना जाके उसके घर पे, वो लापता है और उसका मोबाइल भी बंद पड़ा है। कहने का मतलब ये है कि आज जो Rajasthan के अंदर जब से भाजपा सरकार बनी है, जब से इन माफियाओं के, इन गुंडों के इतने हौसले बुलंद हो रखे हैं। एक जनप्रतिनिधि जो विधायक होता है, जिन्होंने पौने तीन लाख वोटरों ने चुना है मुझे, आज मेरे साथ इस तरह से घटना कर रहे हैं और इनके हौसले बुलंद है, तो इससे ये साफ जाहिर रहता है कि इनके पीछे बड़े बीजेपी नेताओं का हाथ है। मैंने क्या गलत पोस्ट कर दी रिछपाल जी मिर्धा साहब के बारे में? मैंने यही तो लिखा, बाबा नाथूराम मिर्धा, जिन्होंने हमेशा बीजेपी को, बीजेपी के फूल को, सत्यानाशी का फूल का हमेशा बाबा कहते थे कि बीजेपी किसान विरोधी पार्टी है, ये किसानों के हित की कभी नहीं सोचती है। और जिन्होंने तीन कानून किसानों के खिलाफ बनाए और सात सौ से ज़्यादा किसानों की हत्या की जिस पार्टी ने, आज उस पार्टी में किसानों नाम से पचास साल से वोट जो ले रहे हैं ये मिर्धा परिवार, चाहे ज्योति जी मिर्धा बीजेपी में गई हो या रिछपाल जी मिर्धा या विजय विजय विजयपाल मिर्धा, इन्होंने कांग्रेस के नाम से वोट मांगे, नाथूराम जी बाबा के नाम से हमेशा वोट मांगे।
विजयपाल
मैं देख रहा था जब इन्होंने कांग्रेस बीजेपी ज्वाइन की तो वो उपलब्धियां तो उनकी कांग्रेस ही गिना रहे थे मंच पे। अब हमारे बीच में रिछपाल जी मिर्धा साहब आए जो चार बार विधायक रहे, विजयपाल मिर्धा आए जो एक बार विधायक रहे, लालचंद जी कटारिया साहब आए किसान नेता जो एक बार केंद्र में मंत्री रहे और राज्य में मंत्री रहे, एमपी रहे, विधायक रहे कई बार। तो ये सारी इनकी पृष्ठभूमि तो कांग्रेस से है और कांग्रेस की सराहना करके आप बीजेपी में ले रहे हो और आप कहते हो बीजेपी वाले कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाएंगे, तो कांग्रेस मुक्त भारत ऐसे बनाओगे कि कांग्रेस एक को डरा धमका के ईडी या किसी के खिलाफ मुकदमे जो चल रहे हैं, चाहे कोई विधायक कोई एमपी खिलाफ हो, उन मुकदमों में डरा धमका के बीजेपी ज्वाइन करवा रहे हो। ये तो ये हो गया कि बीजेपी पार्टी ज्वाइन करती जिस तरह से ऐसे वो क्या नाम वॉशिंग मशीन के अंदर फ्रेश होके निकल गया। तो इस तरह से जो घटनाएं जो चल रही है, जब से ये बीजेपी का राज बना है, बहुत से माफिया नागौर ज़िले के अंदर सक्रिय है। मैं तो उनको ये कहना चाहता हूँ, आने वाला चुनाव जो लोकसभा का आ रहा है, हम सबको इनको सबक सिखाना। एक तो तीस हज़ार वोटों से जीत के जो मैं विधायक आया हूँ, उस पर इस तरह से टिप्पणियाँ करना इन बीजेपी वालों के हजम नहीं हो रहा है कि इतने ज़्यादा वोटों से ये कैसे जीत गए। मैं चौबीस घंटे लोगों की सेवा करता हूँ। मेरे घर पे ऑफिस में जो भी कार्यकर्ता आते हैं उनका मान सम्मान करके बड़े बुजुर्ग की धोख लगा के बात करता हूँ। और चुनाव हारा या जीता कभी बौखलाहट लेके नहीं आया। और आज जनता मेरे साथ है, हमारी कांग्रेस पार्टी के साथ है। और ये जो लोग इतनी सी बात से घबरा गए कि आपने रिछपाल जी मिर्धा के खिलाफ क्या टिप्पणी कर दी, तो मैंने कोई गलत नहीं की। अभी चुनाव आएगा तो और भी कुछ बातें होगी पार्टी के हित की, कांग्रेस की हित की, वो भी हम बात करेंगे। तो मेरा यही है प्रशासन से कि पिछली बार दो बार भी मेरे पे एक बार जब चुनाव के एक रात पहले हमला हुआ था, उसमें भी कोई प्रक्रिया, कोई मुलजिम अरेस्ट नहीं हुए। पंचायत समिति की साधारण सभा के अंदर पुलिसकर्मियों के साथ धक्का मुक्की हुई, उस मामले में भी कुछ ज़्यादा कार्रवाई नहीं हुई और मेरे साथ जिस तरह से ये अव्यवहार अव्यवहार और जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, इसमें अगर कुछ कार्रवाई नहीं होगी तो हम इसको लेके बड़ा आंदोलन करेंगे और उसमें हमें पुलिस को वार्निंग देंगे। एक दो दिन का तभी हम उनसे वार्तालाप कर रहे हैं, उसके बाद में सब कार्यकर्ता को बिठा के वार्निंग देंगे, चाहे उसमें धरना प्रदर्शन में बैठना पड़े तो हम ये मुलजिमों को अंदर डलवा के देंगे। धन्यवाद।